हारे हुए टेस्ट मैच में भारत की एक बार फिर से वापसी हो चुकी है और ये जो वापसी है ये कराई है इंडिया के सबसे भरोसेमंद जो जोड़ी है उसने विराट कोहली और रोहित शर्मा ने। वही साथ में सरफराज खान ने भी शानदार साथ दिया है और नाबाद खेल रहे हैं, लेकिन दिन का खेल खत्म होने तक आखिरी गेंद पर विराट कोहली बैड लक के चलते आखिरी बॉल पर आउट हुए और सत्तर रन बनाकर विराट कोहली अपना विकेट दे बैठे। जहां दिन का खेल शुरू हुआ और न्यूजीलैंड ने एक बार फिर से ताबड़तोड़ बल्लेबाजी शुरू की आज के दिन, जहां Rachin Ravindra ने अपना शानदार पहले शतक पूरा किया। उसी के बाद टीम साउथी ने भी काउंटर अटैक किया इंडिया के गेंदबाजों पर और पैंसठ रन बनाए और न्यूजीलैंड की टीम ने 402 रन बनाए और ऑल आउट होगी। वहीं उन्होंने इंडिया को तीन सौ छप्पन रनों की लीड दे दी थी और अगर टीम इंडिया को ये मैच जीतने का सोचना भी था तो पहले तीन सौ छप्पन रनों की लीड खत्म करनी है, उसके बाद कम से कम एक सौ पचास साठ रन देने पड़ेंगे न्यूजीलैंड को चेज करने के लिए चौथी इनिंग में। और टीम इंडिया ने आज शानदार बल्लेबाजी की, उनचास ओवर की बल्लेबाजी की और दो सौ इकतीस रन बनाए तीन विकेट के नुकसान पर। यशस्वी ने पैंतीस, वहीं रोहित शर्मा ने शानदार बावन रनों की पारी खेली। विराट कोहली ने सत्तर रन बनाए एक सौ दो गेंदों में और उन्होंने टेस्ट में अपने नौ हजार रन भी पूरे कर लिए हैं। और सरफराज खान भी नाबाद सत्तर रनों पर खेल रहे हैं और अभी भी टीम इंडिया की बहुत बल्लेबाजी बची हुई है और ऐसा लग रहा है कि ये जो एक सौ पच्चीस रन और बच चुके हैं ये टीम इंडिया कल पहले ही सेशन में बना लेगा और फिर उसके बाद न्यूजीलैंड को कम से कम दो सौ रन का टारगेट देना पड़ेगा। और दोस्तों शायद इससे गौतम गंभीर की एक बात सच हो रही है कि उन्होंने कही थी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि हमारी टीम ऐसी है कि जो ताबड़तोड़ बल्लेबाजी भी कर सकती है और अगर हमें दो दिन तक बल्लेबाजी करनी हो रुक कर वो भी कर सकती है। तो बिल्कुल इंडिया का इंटेंट उसी तरह से दिख रहा है। अपनी दूसरी पारी में इंडिया भी अब दूसरी इनिंग में ताबड़तोड़ रन बना रहा है और रोहित शर्मा ने अपनी गलती भी मान ली थी कि उन्होंने बोला था कि मैंने सोचा कि ये फ्लैट पिच है लेकिन इस पर गेंद काफी स्विंग हो रही थी और हमें पिच को पड़ने में काफी ज्यादा नाकामी हुई, जिसके बाद टीम इंडिया सिर्फ छियालीस रन पर ही ऑल आउट हो गई थी। लेकिन अब दूसरी इनिंग में टीम इंडिया ताबड़तोड़ बल्लेबाजी कर रही है और ऐसा लग रहा है कि टीम इंडिया इस मैच में भी काफी ज्यादा फाइट करेगी। और दोस्तों अगर ऐसा हो गया तो ये टेस्ट भी बांग्लादेश का जो टेस्ट था उसकी तरह एक यादगार टेस्ट बन जाएगा, जिसमें टीम इंडिया पहली इनिंग में छियालीस रन पर ऑल आउट हुई और उसके बाद ये मैच जीत जाए। और टीम इंडिया के बल्लेबाजों को देखकर ऐसा लग रहा है कि शायद इंडिया अब विनिंग ट्रैक पर एक बार फिर से वापस आ रही है। और दोस्तों जब तक इंडिया ये मैच हारती नहीं तब तक इंडिया के फैंस को निराश होने की जरूरत नहीं, क्योंकि इंडिया की टीम कुछ भी कर सकती है। ये दो दिन में टेस्ट मैच का रिजल्ट निकाल सकती है। अभी तो इंडिया के पास दो दिन और बचे हुए हैं और ऐसा लग रहा है कि इंडिया एक शानदार फाइट करेगा इस मैच में भी। और सरफराज खान एक बार फिर इंडिया की उम्मीदों पर खरे उतरे हैं और नाबाद सत्तर रन बना चुके हैं अभी तक वो। और ऐसा लग रहा है कि वो अपने टेस्ट का जो पहला शतक है उसे पूरा कर लेंगे कल। और सब इंडियन फैंस की दुआएं उनके साथ होंगी और वहीं उसी के साथ सबकी नजरें होंगी के एल राहुल, ऋषभ पंत, रविंद्र जडेजा और रविचंद्रन अश्विन पर कि ये किस तरह से बल्लेबाजी करते हैं और टीम इंडिया को एक मजबूत स्थिति तक पहुंचाते हैं। यहाँ से अब इंडिया को यहाँ से तीन चार पार्टनरशिप और बड़ी बड़ी चाहिए, जो कि ऐसा लग रहा है कि शायद टीम इंडिया उसे बनाने में सफल रहेगी। तो दोस्तों आपको क्या लगता है कि क्या टीम इंडिया यहाँ से मैच जीत जाएगा? कमेंट बॉक्स जरूर बताना। और अगर आप डेली क्रिकेट्स की अपडेट देखते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं अगली वीडियो में।